नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजार की चाल के अंदर। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजार की चाल में चर्चा करेंगे यहाँ पे कि आज शाम के कारोबारी सत्र में हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है, किस कृषि फसल के अंदर अगले सप्ताह तेजी मंदी देखने को मिल सकती है और हमारे जानकार की क्या राय रहेगी, ये सब जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन कृषि फसलों का वायदा बाजार का अपडेट शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको भी ओमिक्रॉन के से लॉकडाउन का डर सता रहा है कि कहीं विदेशों की तरह भारत में भी लॉकडाउन ना लग जाए और आपकी दुकानदारी पर असर ना पड़े जाए, अगर आपको भी ये डर सता रहा है तो आपको और ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट में आ गई है एक ऐसी ऐप जिससे आपकी सेल सिर्फ बचेगी ही नहीं बल्कि बढ़ेगी भी। ऐप का नाम है my Bigbliss app, M Y my B I G B L I double S, my Bigbliss. इस ऐप के ज़रिए आप लॉकडाउन में भी अपनी ग्राहकी बढ़ा सकते हैं। अब लॉकडाउन लगे या ना लगे, आपकी ग्राहकी कमज़ोर नहीं पड़ेगी, आपकी ग्राहकी में तेज़ी ही देखने को मिलती रहेगी। करना छोटा सा ये काम रहेगा, फ़ोन उठाना है, प्ले स्टोर पर जाकर माई बिग ब्लिस ऐप को डाउनलोड कर लेना है और अपना स्टोर बना लेना है। जो भी सामान आप बेचना चाह रहे हैं उस स्टोर का समा, आप उस सामान का स्टोर आपको बना लेना है और अपने प्रोडक्ट्स चढ़ा देने हैं। फिर आपके पास ऑर्डर्स आने शुरू हो जाएंगे और इस प्रक्रिया को करने के लिए आपको एक रुपया भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं होगी। ना ही रजिस्ट्रेशन की कोई फ़ीस है, ना ही प्रोडक्ट लाइव करने की कोई फ़ीस है, किसी तरह की कोई फ़ीस नहीं लगेगी। ये सब आप बिल्कुल मुफ्त में कर सकते हैं। चाहे आप स्टूडेंट हैं, चाहे आप गृहिणी हैं या एम्प्लॉय हैं जो कि अपनी पार्ट टाइम इनकम जनरेट करना चाह रहे हैं, आप माई बिग ब्लिस ऐप के ज़रिए अपनी इनकम बढ़ा सकते हैं और ग्राहकी की भी। तो तुरंत डाउनलोड करें माई बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान। इसी के साथ बाजार की चाल में चर्चा कर लेता हूँ कृषि फसलों की फायदा बाजार की। शुरुआत करेंगे सबसे पहले हम यहाँ पे कैसा सीड से। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे आज कैसा सीड का जनवरी वायदा 5960 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 5988 का ही लगा चुका है, मामूली सी करेक्शन है। हम देख रहे हैं कि शाम के कारोबारी सत्र में हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन कृषि फसल में जो कैसा सीड है वो 5900 के ऊपर ही ट्रेड करती नजर आ रही है, 6000 के करीब है, लेकिन 6000 का स्तर नहीं देखने को मिला है। कल के शाम के कारोबारी सत्र में भी हमने यही देखा था कि कैसा सीड सुबह से धीरे धीरे 6000 की ओर तो जाती नजर आया था कैसा सीड का वायदा बाजार, लेकिन 6000 का लेवल टच नहीं कर पाता। ठीक वही ट्रेंड हम आज भी फॉलो होता हुआ देख रहे हैं और कैसा सीड अभी 6000 का लेवल टच नहीं किया है कैसा सीड ने। आपको बता दें कि कैसा सीड की जो एक्सपोर्ट डिमांड है अभी इतनी ज़्यादा खास देखने को नहीं मिल रही है, जिससे कैसा की कीमतों को ज़्यादा तेज़ी की ओर जाता हुआ देखा जा सके।
बात करें यहाँ से अगर आप बिनौला खल की, तो बिनौला खल का जनवरी वायदा देख रहे हैं अट्ठाईस सौ छियासठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, अट्ठाईस सौ तिहत्तर का ही लगा चुका, आधे फीसदी की तेजी है। हम देख रहे हैं कि शाम के कारोबारी सत्र में बिनौला खल का वायदा बाजार आधे फीसदी की तेजी के साथ ट्रेड करता नजर आ रहा है। अट्ठाईस सौ के ऊपर आज भी हफ्ते के आखिरी कारोबार दिन भी ट्रेड होता बिनौला खल की कीमतों में दिख रहा है। आपको बता दें कि बिनौला खल के जो फंडामेंटल्स हैं वो मजबूती की ही ओर हैं। ओवरऑल रुझान जो एक्सपर्ट्स हैं हमारे, वो सारे के सारे बिनौला खल में तेजी का ही रुझान बता रहे हैं कि बिनौला खल में आगे तेजी का ही रुझान देखने को मिल सकता है। आने वाले दिनों में बिनौला खल अभी हाल फिलहाल में तीन हज़ार का लेवल भी दिखाता नज़र आ सकता है। तो बिनौला खल में और इंडस्ट्रियल डिमांड भी देखने को मिल सकती है बिनौला खल की, जो कि डेयरी और पोल्ट्री इंडस्ट्री से देखने को मिल सकती है। आपको बता दें कि आने वाले दिनों में दूध के दाम बढ़ सकते हैं, कॉटन के प्राइसेस में बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है, जिसका असर बिनौला खल की कीमतों पर देखने को मिल सकता है। तो बिनौला खल में ओवरऑल रुझान तेजी का ही रहेगा, निचले स्तर पर खरीदारी की सलाह रहेगी। बात करें यहाँ से अगर आप मसालों की, तो मसालों में सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे धनिए की। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे कि आज शाम के कारोबारी सत्र में धनिए का जनवरी वायदा आठ हज़ार पाँच सौ चौंसठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है और आठ हज़ार छः सौ अट्ठाईस का हाई लगा चुका है, आधे फीसदी की करेक्शन है। हम देख रहे हैं कि धनिए का जनवरी वायदा पिचासी सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है, लेकिन ये भी देख रहे हैं कि आठ हज़ार चार सौ बासठ का लो भी लगा दिया है। तो यानी कि आज धनिए में इंटरडे में जो नीचे में कीमतें गई हैं वो आठ हज़ार चार सौ के लेवल्स पर भी ट्रेड करती नज़र आई हैं। आपको बता दें कि बाज़ारों में धनिए की शॉर्टेज देखने को मिल रही है, लेकिन इस बार मानसून की जो बारिश हुई थी उसमें हमने देखा था कि जो बारिश है उस काफ़ी अच्छी हुई है, जिसकी वजह से जो नेक्स्ट क्रॉप बताई जा रही है धनिए की वो काफ़ी अच्छी बताई जा रही है कि अगली क्रॉप जो होगी धनिए की उसकी जो फसलें होंगी वो ठीक ठाक रहेगा, उत्पादन ठीक ठाक रहेगा। इसकी वजह से मार्केट सेंटीमेंट्स थोड़े नेगेटिव बनते ज़रूर नज़र आए हैं धनिए के, लेकिन ओवरऑल रुझान धनिए की कीमतों में तेज़ी का ही है। ये एक या दो दिन के सेंटीमेंट्स होते हैं जिसकी वजह से कीमतें थोड़ी बहुत उठापटक की हो जाती हैं, लेकिन ओवरऑल रुझान जो धनिए में है वो तेज़ी का ही है। आपको बता दें कि धनिए की पाइपलाइन इस समय वर्तमान समय में खाली हुई पड़ी हुई है, ना ही इसकी बुआई ज़्यादा देखने को मिल रही है और ना ही इसका कैरी फॉरवर्ड स्टॉक ज़्यादा देखने को मिला है। और एक्सपोर्ट डिमांड पिकअप हो जाएगी अब धीरे धीरे, मान के चलिए कि नए साल की शुरुआत होते ही जो एक्सपोर्ट डिमांड है मसालों की, खासकर कि जीरे और धनिया की, वो धीरे धीरे पिकअप होना शुरू हो जाएगी, जिसकी वजह से हम देखेंगे कि आगे जाके धनिया की कीमतों में तेज़ी बनती नज़र आएगी। अभी शादी ब्याह का सीज़न चल रहा है, शादी सीज़न है, फिर आगे अगले साल होली भी आएगी, तो उसकी वजह से हम देखेंगे कि धनिया की कीमतों में आगे तेज़ी भी देखने को मिलेगी। तो जो हाजिर व्यापारी हैं और जो वायदा के कारोबारी हैं वो धनिया को थोड़ा रोक कर चल सकते हैं। आने वाले दिनों में यानी अगले साल तक जनवरी, फरवरी, मार्च, ये तीन महीने मसालों के लिए काफ़ी शानदार रहने वाले हैं। इनफैक्ट साल 2022 मसालों के लिए काफ़ी बेहतर देखने को मिलने वाला, ऐसा अभी एक्सपर्ट्स का मानना है। तो ओवरऑल रुझान धनिया में तेजी का ही रहेगा। इसी के साथ बात करें यहाँ से अगर अब धनिया के बाद जीरे की, तो जीरे का जनवरी वायदा देख रहे हैं 16,200 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, 16,310 का हाई लगा चुका है, मामूली सी करेक्शन है। हम देख रहे हैं कि जीरे का वायदा बाजार काफ़ी दिनों से 16,200 के ऊपर सस्टेन होकर चल रहा है, लेकिन 16,500 के ऊपर सस्टेन नहीं हो पा रहा, 16,500 का लेवल टच नहीं कर पा रहा है, क्योंकि हम देखते हैं कि जब भी जीरे का वायदा बाजार 16,500 या उसके ऊपर जाता है तब जीरे की कीमतों में अच्छी तेजी देखने को मिलती है और तब संभावना है जीरे की कीमतों में ज़्यादा बढ़ने, जीरे की कीमतें ज़्यादा बढ़ने की और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। लेकिन वो चीज़ अभी देखने को नहीं मिल पा रही क्योंकि जीरे की अभी एक्सपोर्ट डिमांड यानी कि जो निर्यात मांग है वो इतनी देखने को नहीं मिली है। हालाँकि markets में ऐसी खबरें निकल के सामने आ रही हैं कि जो निर्यातक हैं, जो एक्सपोर्टर्स हैं, वो जीरे की जो खरीद फरोख्त है उसको लेकर अभी कुछ चर्चा कर रहे हैं, अब प्राइसेस ले रहे हैं जगह जगह से, जिसकी वजह से हमने जीरे में हल्की बढ़त बनती हुई भी देखी है और वो उसी का ही नतीजा है कि जीरे का वायदा बाजार 16,200 के ऊपर सस्टेन हो रखा है। आपको बता दें कि जीरे का भी कुछ ऐसा ही तेजी वाले रुझान तो हम 2022 में भी ज़रूर देखेंगे। जनवरी और फरवरी में जीरे की जो निर्यात मांग है, जो एक्सपोर्ट डिमांड है, काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। दूसरा, होली आएगी मार्च महीने में, जिसकी वजह से हम देखेंगे कि मसालों की डिमांड फिर से पिकअप होगी, क्योंकि होली पे हम देखते हैं कि खाद्य पदार्थों की जो मांग है वो ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से मसालों का भी जो खपत है वो ज़्यादा होती है, इस्तेमाल बढ़ जाता है, कंज्यूम कंजप्शन ज़्यादा देखने को मिलती है, जिसका असर जीरे की कीमतों पर भी पड़ता ज़रूर नज़र आएगा। और जीरा 2022 में जनवरी, फरवरी और मार्च तक काफ़ी शानदार मुनाफा देता नज़र आ सकता है। तो ओवरऑल रुझान जीरे में भी तेजी का ही रहेगा। बात करें यहाँ से अगर हल्दी की, तो हल्दी में हमने देखा है कि बीते कुछ दिनों से लगातार गिरावट का ही रुख देखने को मिल रहा है। ए, हमने हल्दी की जो क्रॉप है दक्षिण भारत में, जो अभी पिछले कुछ दिनों पहले भारी बारिश हुई थी दक्षिण भारत में, उसकी वजह से हल्दी की जो फसलें हैं वो ख़राब होती हुई देखी थी, क्रॉप डैमेज हुई थी, जिसकी वजह से हमने हल्दी में तेज़ी आती देखी थी। लेकिन आपको बता दें कि हल्दी का जो कैरी फॉरवर्ड स्टॉक है अच्छा खासा बताया जा रहा है। दूसरा, हल्दी की जो उपज है, जो क्रॉप है वो भी ठीक ठाक बताई जा रही है कि उत्पादन अच्छा खासा रह सकता है, जिसकी वजह से अगर भारी बारिश भी हुई है तो जो स्टॉक इतना अवेलेबल है इंडिया के अंदर कि डिमांड को सप्लाई से ज़्यादा रख सकता है, कि सप्लाई को डिमांड से ज़्यादा दे रख सकता है, इतना स्टॉक है। लेकिन अभी जो गिरावट देखने को मिल रही है हाल फिलहाल में, वो इसलिए देखने को मिली है क्योंकि जो खरीदार हैं हल्दी के वो पुराने की बजाय नई हल्दी की खरीद करना चाह रहे हैं और नई हल्दी अभी मार्केट में है नहीं, जिसकी वजह से हल्दी की कीमतों में हमने नरमी आते हुए देखी है। जो पुरानी हल्दी है उसकी कीमतों में एक गिरावट देखने को मिल रही है और हल्दी की जो निर्यात मांग है, जो एक्सपोर्ट डिमांड है, अभी एज सच कुछ देखने को नहीं मिल रही है। एक्सपर्ट्स का भी यही मानना है कि जब तक हल्दी की कीमत, जब तक हल्दी की आ, कुछ अच्छी एक्सपोर्ट डिमांड निकल के सामने नहीं आ जाती है, तब तक हल्दी की जो कीमतें हैं वो ऐसे ही नरमी के साथ ट्रेड करती रहेंगी। तो हल्दी में एक्सपोर्ट डिमांड का आना काफ़ी ज़रूरी है, अदरवाइज़ हल्दी की जो कीमतें हैं वो ऐसे ही नरमी के साथ ट्रेड करती नज़र आती रहेंगी वायदा के अंदर। हालाँकि अगर लॉकडाउन लगता है, लॉकडाउन वाली स्थिति पैदा होती है, तो हो सकता है कि घरेलू स्तर पर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हल्दी की खपत एकदम से बढ़ जाए, क्योंकि हम देखते हैं कि जब भी लॉकडाउन वाली स्थिति बनती है या फिर कोरोना के जो केसेज हैं वो ज़्यादा निकल के सामने आते हैं, उससे हम देखते हैं कि जो लोग हैं काढ़े का इस्तेमाल कर देते हैं, क्योंकि काढ़ा शक्ति प्रतिरोधक है, इम्यूनिटी बूस्ट करता है और काढ़े में हल्दी का भी खपत की जाती है और कच्ची हल्दी भी खाई जाती है अलग से, जिसकी वजह से कंजप्शन बढ़ जाती है। अगर वो वाली स्थिति पैदा होती है तो हो सकता है कि हल्दी की कीमतों में तेज़ी आ जाए, अदरवाइज़ हल्दी की जो कीमतें हैं वो ऐसे ही नरमी के साथ ट्रेड करती रहेंगी। तो मसाले के बाद बात करें यहाँ से अगर ग्वार की, तो हम देख रहे हैं कि इस समय ग्वार गम का जनवरी वायदा 11,190 पर ट्रेड कर रहा है, आधे फीसदी से ज़्यादा की करेक्शन है। ग्वार सीड का जनवरी वायदा देख रहे हैं इकसठ सौ छप्पन पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, बासठ सौ आठ का हाई लगा चुका है आधे फीसदी की तेजी के साथ। हम देख रहे हैं कि ग्वार गम और ग्वार सीड आज एक बार फिर से सस्टेन तो रखे हैं, ग्यारह हज़ार के ऊपर है ग्वार गम और ग्वार सीड इकसठ सौ के ऊपर है, लेकिन वहाँ पर अच्छी तेज़ी देखने को नहीं मिल रही है। सस्टेन है लेकिन प्राइसेस पहले के मुकाबले अभी भी लो ही हैं, क्योंकि हमने ग्वार गम का वायदा बाज़ार 11,500 के ऊपर भी जाते हुए देखा था अभी लगभग पिछले कारोबारी सप्ताह, और ग्वार सीड का वायदा बाज़ार बासठ सौ तिरसठ सौ पर भी ट्रेड करता नजर आया था, तो जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि पहले के मुकाबले जो प्राइसेस हैं ग्वार में वो थोड़े कम ही देखने को मिल रहे हैं। हालाँकि अभी जो अगर थोड़े लॉन्ग टर्म की बात की जाए तो एक्सपर्ट्स का मानना है कि ग्वार का जो ट्रेंड रहेगा वो साइड वेज टू नेगेटिव ही रहेगा। ग्वार में ज़्यादा मंदी भी नहीं रहेगी तो ज़्यादा गिरावट भी नहीं रहेगी, ऐसी साइडवेज में ट्रेंड देखने को मिलता रहेगा ग्वार कॉम्प्लेक्स के अंदर। हालाँकि हमने ग्वार के ऊपर वीडियोस भी काफ़ी सारी डाली हुई हैं, अलग-अलग एक्सपर्ट्स की सबकी राय, आप वो वीडियोस भी जाकर देख सकते हैं। बात करें यहाँ से अगर आप soyabean की, तो soyabean का जनवरी वादा देख रहे हैं इस समय बासठ सौ अस्सी पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, बासठ सौ अस्सी का ही हाई लगा चुका है, एक फीसदी की तेजी है। हम देख रहे हैं कि soyabean का जनवरी वायदा बासठ सौ के ऊपर ट्रेड करता नजर आ रहा है, बासठ सौ अस्सी का ही लगा चुका है। अगर तेजी जारी रही तो हो सकता है कि जो soyabean का वायदा बाजार है वो आज तिरसठ सौ के ऊपर की क्लोजिंग दे दे या फिर तिरसठ सौ के आसपास भी क्लोज होता नजर आए। हालाँकि हम देख रहे हैं कि हालाँकि हम देख रहे हैं कि जो सोयाबीन का वायदा बाजार है तिरसठ सौ के आसपास ही ऐसी बीस पॉइंट की दूरी है, लेकिन तिरसठ सौ के ऊपर अगर सस्टेन हो जाती है सोयाबीन तो हो सकता है कि सोयाबीन में ऊपरी सर्किट भी लगते नजर आ जाएं अगले कारोबारी सप्ताह, या फिर हो सकती है कि हल्की सी करेक्शन भी मंदी बनती नजर आ जाए। आपको बता दें कि विदेशों में सोयाबीन की कीमतों में तेजी का ही रुझान है, जिसकी वजह से ते-, तेल तिलहन के बाज़ार पर भी हमने तेजी आते हुए देखी है और उसी का ही असर है, हम देख रहे हैं कि सोयाबीन की कीमतें तेजी की ओर उठती नजर आई हैं। दरअसल जब से सेबी ने फैसला लिया था कि सात कमोडिटीज़ बैन कर दी जाएंगी वायदा बाज़ार में, जिनमें से रिफाइंड सोया तेल भी था, उसका असर सोयाबीन की कीमतों पर पड़ता नजर आया था। और हमने देखा था कि दो से तीन दिन तक तो बाज़ार लाल निशान पर ट्रेड कर रहा था, लेकिन फिर उसके बाद देखा है कि हमने सोयाबीन की कीमतों में निचले स्तर से खरीदारी निकली। सोयाबीन पहले अड़सठ सौ पर थी, फिर पैंसठ सौ पर गई। सेबी के फैसले के बाद नीचे में धड़ाम होती हुई छप्पन सौ तक ट्रेड करती नजर आई, लेकिन खरीदारी भी निकली है। निचले स्तर से सोयाबीन की कीमतों में वायदा बाजार में खरीदारी भी देखने को मिली है। दरअसल जो भारत है खाद्य तेलों के मामले में पूर्ण रूप से अभी आत्मनिर्भर नहीं हुआ है और अपने ज़रूरत का बहुत बड़ा हिस्सा खाद्य तेलों का भारत विदेशों से आयात करता है। तो अगर विदेशों में कुछ भी घटबढ़ होती है, ज़रा सी भी हलचल होती है खाद्य तेल के बाज़ार में या फिर प्राइसेस अप डाउन जाते हैं, तो उसका असर भारत में भी उसी अनुपात में पड़ता है। तो अगर सोयाबीन की मंदी तेजी कोई रोक सकता है तो वो विदेश है, या फिर कोई कंट्रोल कर सकता है तो वो विदेश ही है। अभी हमने देखा था कि सरकार ने पामोलिन और पामोलिन की जो ड्यूटी है वो घटा दी थी, जिसका बाद हमने देखा था कि खाद्य तेलों में हल्की नरमी तो बनती नजर आई, लेकिन फिर से मलेशिया में उसी अनुपात में खाद्य तेलों के दाम बढ़ा दिए गए, तो उसका असर इतना खास देखने को नहीं मिला। और पहली बार नहीं हुआ है जब सरकार ने खाद्य तेलों पर ड्यूटी में कटौती की हो और विदेशों में उसी अनुपात में दाम बढ़ा दिए गए हों। विदेशों में भी पता है कि भारत खाद्य तेलों में आत्मनिर्भर नहीं है, तो वो भी अगर भारत में खाद्य तेलों में कटौती होती है तो वो भी उसी अनुपात में अपने वहाँ पर दाम बढ़ा देते हैं, जिससे कि आम उपभोक्ताओं को कुछ फ़ायदा होता हुआ नज़र नहीं आता है। और जो विदेशी मुद्रा है खाद्य तेलों में आयात में वो उतनी ही खर्च होती रहती है। बात करें सोयाबीन की, तो सोयाबीन में आपको बता दें कि विदेशों में जो क्रॉप है उसकी स्थिति भी थोड़ी असमंजस की बनी हुई है। अभी पूरी तरह से साफ नहीं हुआ है कि विदेशों में सोयाबीन की कीम सोयाबीन की जो फसलें हैं वो ज़्यादा रहेंगी, कम रहेगी, प्रोडक्शन कैसा रहेगा ओवरऑल। हालांकि अगर भारत के प्रोडक्शन की बात की जाए सोयाबीन की, तो भारत में सोपा ने अपने सर्वे में हाल ही में आंकड़ा दिया था लगभग 119 लाख टन के आसपास का, यानी कि पिछले साल के मुकाबले लगभग 14 से 15 फीसदी सोयाबीन इस बार ज़्यादा रह सकती है। लेकिन उसके बाद आंकड़ा आने के बाद हमने ये भी देखा था कि सोयाबीन की फसलें बड़े पैमाने पर ख़राब भी हुई थी। तो अभी देखना ये भी होगा कि ओवरऑल आंकड़े अभी घटते हैं तो कहाँ तक घटते हैं, ज़्यादा डेफिशिएंसी रहती है या फिर सप्लाई के मुकाबले डिमांड ठीक, डिमांड के मुकाबले जो सप्लाई है सोयाबीन की वो ठीक ठाक रहती है। हालाँकि अगर विदेशों में तेज़ी बनती रही तो भारत के सोयाबीन की कीमतों में भी तेज़ी बनती ज़रूर नज़र आएगी। और अगर इसको एक दूसरे नज़रिए से देखा जाए, खाद्य तेलों के नज़रिए से, तो sarson का एग्जाम्पल लेते हैं। आ, जैसे कि हमने पहले भी देखा था कि sarson का जो स्टॉक था भारत में काफ़ी कम बचा हुआ था और जो भी था किसानों के ही पास था। जब से ओमिक्रॉन आया सबको डर लग गया और किसानों ने भी अपनी sarson की बिकवाली धीरे-धीरे ऊपरी स्तरों पर कर दी। इस बार sarson ने किसानों को काफ़ी अच्छा मुनाफा भी दिया, लेकिन अब देख रहे हैं कि धीरे-धीरे देश का जो sarson का स्टॉक था वो इस्तेमाल में आ चुका है और अभी इस समय स्टॉक नहीं है, और अगर हुआ भी तो वो भी नाम मात्र के लिए होगा। ऐसे में sarson की जो बुआई है इस बार एक महीना लेट हुई थी और एक महीना देरी से ही आवकें आएंगी। लगभग मार्च के मध्य तक या मार्च के अंत तक आवकें मंडियों में देखने को मिलेंगी sarson की। अभी महीने, अभी जनवरी, फरवरी और मार्च लगभग ढाई से तीन महीने का समय बाकी है sarson की आवकें आने में मंडियों के अंदर, और तब तक खाद्य तेलों की जो स्थिति है मार्केट में, mandi markets के अंदर और जो कीमतें हैं वो थोड़ी टाइट रह सकती हैं, यानी कि कीमतों में बढ़त देखने को मिल सकती है और इसी का ही असर अन्य खाद्य तेलों समेत सोयाबीन की कीमतों पर भी पड़ता नजर आ सकता है। तो ओवरऑल रुझान अभी हाल फिलहाल में जो एक्सपर्ट हैं वो तेज़ी का ही बता रहे हैं सोयाबीन में। अगर ज़्यादा तेज़ी नहीं रहेगी तो ज़्यादा गिरावट भी नहीं रहेगी। हमारे जो एक्सपर्ट हैं केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया, उनके मुताबिक सोयाबीन 5800 से नीचे जाती हुई ज़्यादा नहीं दिखती है और ऊपर में चौंसठ सौ। तो ये जो एक रेंज रहेगी अट्ठावन सौ से लेकर चौंसठ सौ की सोयाबीन की कीमतों में अभी हाल फिलहाल में देखने को मिलती रहेगी। हालांकि अजय केडिया के मुताबिक अभी लॉन्ग टर्म में उनके अनुसार जो सोयाबीन है वो तेज़ी दिखला सकती है, वो अभी भी सोयाबीन को लेकर पॉजिटिव ही है। तो ये था एक छोटा सा कृषि फसल बाजार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा ट्रेड करता नजर आ रहा है और जानकारों की क्या राय है, जानकार क्या बता रहे हैं कि आगे जाके किस कृषि फसल के अंदर कितनी मंदी तेजी बनती नजर आ सकती है। तो फिलहाल बाजारों की चाल में अभी के लिए बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार ही बना रहेगा Market Times TV पर।